नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, जितना भी आपका गठिया है, सन्धिवात है, जोड़ों में दर्द है, कमर में दर्द है, आपको कहीं भी दर्द है, आप इस चीज़ को कर सकते हैं। दोस्तों, छोटा सा नुस्खा है, बड़ा लंबा वीडियो नहीं है, तो मैं सभी माता भाइयों बहनों से ये निवेदन करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, एक बाकी तो आपने बहुत कुछ सुना होगा, लेकिन क्या नींबू के रस से, नींबू का रस जो होता है उससे भी क्या दर्दों में आराम मिलता है? दोस्तों, हंड्रेड परसेंट मिलता है। इसका मैं आपको एक तरीका बताने वाला हूँ कि इसका प्रयोग जो है आपने कैसे करना है। तो आगे बढ़ने से पहले सभी माता भाइयों बहनों से निवेदन रहेगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, नींबू जो है बहुत एक बाह्य प्रयोग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त औषधि है। अगर नींबू के छिलकों को, अब बाहरी जो छिलका होता है, अगर इसको उतारा जाए और उसका पानी में उसको अच्छी तरह कुचल करके बॉयल करके अगर किसी भी, चाहे वो पैरालाइज का पेशेंट है, दोस्तों पैरालाइज पेशेंट के लिए बहुत उपयोगी है। अगर किसी को पैरालाइज वाले पेशेंट को अगर जॉइंट में पेन होता हो तो ये सिकाई बहुत ज़बरदस्त है, दूसरी कोई भी सिकाई इसके मुकाबले में नहीं है। और आपको कहीं भी दर्द है तो नींबू का बाहरी छिलका जो होता है उसको बॉयल करके उसके पानी से आप सिकाई कर सकते हैं, कपड़ा भिगो करके आप उससे सिकाई कर सकते हैं। इसके बाद जो दोस्तों दूसरा और एक और जो बहुत ही ज़बरदस्त प्रयोग है वो क्या है, आप चंद्रिका, चंद्रिका इसको हम हालों भी कहते हैं। अगर आप पंसारी के पास जाएंगे, अगर आप उनसे बोलेंगे कि चंद्रिका दीजिए तो शायद उनकी समझ में नहीं आए, लेकिन इसका दूसरा जो हिंदी नाम है उसको हाला बोलते हैं। ये हालों के नाम से ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो इसके छोटे-छोटे बीज होते हैं और इसको आप पीस करके नींबू के रस में इसको पीस लें। पीसने के बाद आपको कहीं भी गठिए का दर्द है, अगर गठिए के जॉइंट में, जैसे जॉइंट होते हैं, अगर कहीं भी आपको उसका दर्द है या कहीं से अंग सूज गया है, या आपको कमर में दर्द है, घुटने का दर्द है, सन्धिवात का मतलब संधियों का, संधियों में बात की बढ़ोतरी हो जाना और उसमें दर्द हो जाना, इसी को सन्धिवात कहते हैं। तो नींबू के रस में उसको पेस्ट तैयार करें। लेकिन दोस्तों ये जो है आपको मिक्सी के अंदर उसका बढ़िया पेस्ट नहीं बनेगा, ये आपको माम दस्ते में पहले उसको कूटना पड़ेगा, फिर उसको आप किसी सिलबट्टे के ऊपर अच्छी तरह पीस लें, तब इसका अच्छा पाउडर तैयार हो जाएगा। फिर इसको पीस करके आपने नींबू के रस में पेस्ट तैयार करके उसको आप जहाँ भी आपको दर्द है वहाँ लगाइए। एक और जो प्रयोग है इसका हालों का बता देता हूँ, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसा होता है दोस्तों याद आ जाती है कि इसका एक और जो प्रयोग है बहुत बढ़िया है। आपने देखा होगा कि कई बार गर्मियों में, सर्दियों में धूल मिट्टी का कण हमारी आंख में चला जाता है और जिसकी वजह से हमें आ, क्या होता है, वो आंख को जो है छील देती है, आंख को लाल कर देती है, आदमी आंखें मलता है, वो रेत जो है वो आंख को और काटता है। तो उस स्थिति में अगर आपके आंख में कोई रक्त का, सॉरी रेत का कोई ऐसा कण चला गया है, किसी भी प्रकार का कण चला गया है, या कोई आ, क्या कहते हैं, कोई घास का तिनका ही चला जाता है, तो आप तीन चार दाने हालों को लेकर के आंख में डाल दीजिए, ऊपर से आंख बंद कर दीजिए। हाला जो है दोस्तों वो क्या करता है, जैसे आपने देखा होगा कि साबूदाने की खीर जो होती है वो ऊपर से दाना कितना मुलायम हो जाता है वो, तो हालों भी वैसे ही अंदर फूल जाती है आंख के ऊपर, आंख के अंदर, और जो फूल जाएगी जब वो अंदर घूमेगी तो घूमने के उपरांत क्या होगा कि जो आपका कंकर है, रेत है या किसी घास का तिनका है, वो उसके चपेट में आ जाएगी और उसके साथ चिपक जाएगा। और थोड़ी देर के बाद जैसे आप आंख मलेंगे तो वो वो चिपचिपा हो जाएगा, वो दाना जो दाने होते हैं वो चिपचिपे हो जाते हैं, मुलायम हो जाते हैं और एकदम से बाहर निकल आते हैं। और उनके साथ निकलते ही वो घास का तिनका या आपका जो रेत का कण है वो उसके साथ चिपके बाहर आ जाएगा। दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सभी लोगों में शेयर करें और इस वीडियो को भी लाइक करें और चैनल को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।